बहुत ही शानदार इंफॉर्मेशन लेकर आया हूं मई 2024 जिनका एग्जाम है उनके लिए, और जिनका एग्जाम नवंबर 2024 है। ध्यान से सुनिए पूरे वीडियो को। पहले बात करते हैं मई 2024 की। क्या आपको पता है कि आपका 90% पेपर सिर्फ आधे सिलेबस में से ही कवर हो जाता है? जी हां, इस बार मैंने बहुत ही शानदार वाला एबीसी एनालिसिस किया है। पिछले 7 टाइम्स के आए हुए पेपर्स को एनालाइज करने के बाद 8-9 चैप्टर्स सेलेक्ट किए गए और पता लगा कि उन 8-9 चैप्टर्स में से 90% आपकी कवरेज हो रही है। कौन से हैं वो 8-9 चैप्टर्स, आइए बात करते हैं। तो यहां पर हैं और ये फाइल मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रखी है, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहां जब एबीसी पर आते तो 90% जो कवरेज है वो आपकी ए कैटेगरी के चैप्टर से हो रही है। ए कैटेगरी के चैप्टर कौन-कौन से हैं अपने? हम्म? ये सर जी है अपने यहां पर आकर exemption, computation including composition scheme, reverse charge, ITC, manner of payment, e-way bill, और 3 चैप्टर तो इस बार जुड़े हैं, तो ऑब्वियस सी बात है ये तीनों के तीनों चैप्टर आपके ए कैटेगरी का ही हिस्सा बनने वाले हैं। ठीक है सर जी, बाकी बी कैटेगरी ये है और सी कैटेगरी अपनी यहां पर ये आ जाती है ऐसे करके मालिक। ठीक है सर जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जो ए कैटेगरी है अपनी, इसमें तो हम किसी भी तरीके से सिलेक्टिव नहीं हो सकते, सारे के सारे प्रोविजंस पढ़ने हैं एंड ऑल मेजर क्वेश्चंस करने हैं। जी हाँ, क्वेश्चन आंसर के प्रैक्टिस में बिल्कुल भी सिलेक्टिव नहीं हो सकते कि सब टॉप 20 बता दो या टॉप 60 बता दो, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। लगभग सारे क्वेश्चंस आपको करने होंगे और लगभग सारे क्वेश्चंस का एक वीडियो मैं आज लेट नाइट आपको शेयर कर दूंगा, इन सभी के क्वेश्चन आंसर का एक सिंगल वीडियो। अगर आप उस वीडियो को पूरा शिद्दत से कर लेते हैं तो कम से कम आपके टैक्स के पेपर में एग्जम्पशन पक्की हो जाती है, ऐसे करके मालिक। ठीक सर जी। और बाकी जो अपने ये बी कैटेगरी है और सी कैटेगरी है, इसमें से थोड़ा सा सिलेक्टिव हो सकते हैं। यहां पर मैंने बताया है चैप्टर वाइज कि किस चैप्टर में से कौन सा प्रोविजन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको उसमें से करने हैं और कौन-कौन से एमसीक्यूज आपको वहां से देखने हैं। तो चैप्टर वाइज मैंने पूरी यहां पर बात कर रखी है, ऐसे करके आप इसे देख सकते हैं। ठीक, तो यह है आपके पिछले 7 बार के पेपर का एनालिसिस। आप खुद चेक कर सकते हैं यहां पर आकर कि जनवरी 2021, जुलाई 2021 और ये नवंबर 2023 तक जा रहा है। किस चैप्टर में से किस टाइप का क्वेश्चन कब कब पूछा गया है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आया है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन आया है, किस तरह का क्वेश्चन आया है, वो सारी की सारी बात आपकी यहां पर दे रखी है ऐसे करके मालिक। ठीक, तो आप इसे जरूर जरूर डाउनलोड कीजिएगा और इस रिसर्च का, इस एनालिसिस का जरूर जरूर आप फायदा उठाएंगे। अच्छा जी, तो इस जो ए कैटेगरी में आने वाले चैप्टर्स हैं इनका कंसोलिडेटेड वीडियो आपको आज लेट नाइट को अवेलेबल करा दिया जाएगा। अब बात करते हैं नवंबर 2024 जिनका एग्जाम है। तो एक हमारा बैच अभी चल रहा है जो लाइव हमने शुरू किया था, और ये मेरा बैच कंप्लीट हो जाएगा अभी 16-17 अप्रैल के आसपास में कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद बैक टू बैक एक और बैच लेकर आ रहा हूं मैं आपके लिए नवंबर 2024 एग्जाम के लिए ही। ये बैच लाइव प्लस रिकॉर्डेड होगा। रिकॉर्डेड में ये जो करंट बैच अभी चल रहा है इसी की ही रिकॉर्डिंग्स होंगी उसके अंदर, और लाइव भी होगा उसमें, शुरुआती पोर्शन अपना लाइव यहां पर लिया जाएगा ऐसे करके। बस सर बैच कब से शुरू हो रहा है? बैच शुरू होने को तो भाई मैं कर दूं 16-17 तारीख से ही शुरू कर दूं, लेकिन ऐसा मैं नहीं करूंगा क्योंकि अभी आपका सभी का इनकम टैक्स खत्म नहीं हुआ है। मुझे लगता है कि 25 अप्रैल तक सारे बच्चे इनकम टैक्स से फ्री हो जाएंगे और उसके बाद वो पूरा फोकस अपना जीएसटी पे कर पाएंगे ऐसे करके, ठीक है। तो 26 अप्रैल से शाम को 5:30 बजे हम यहां पर अपना लाइव इसकी शुरुआत करके चलेंगे। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जरूर आइएगा, CA RAJKUMAR डॉट कॉम पर, जिसके अंदर लाइव डेमोज होते हैं अपने बैचेस के अंदर। यहां पर क्वेश्चन के आंसर की शानदार वाली प्रैक्टिस कराई जाती है कि एग्जाम में, एग्जाम में जब आपको लिखना होगा तो किसी क्वेश्चन का आंसर आपको कैसे लिखना है, ये सबसे बड़ी समस्या होती है और हम लिख लिख कर आपको दिखाते हैं। और बहुत सारी चीजें हैं, जब बैच में आओगे तो पता लगेगी कि भाई साहब और क्या-क्या कांड हमारे बैच के अंदर होते हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक है सर जी, अब सबसे महत्वपूर्ण बात, जैसे मैं बताऊं आपको, हमारी किताबें ये हैं, ये दो वॉल्यूम हमारे आते हैं, एक ये रहा और एक ये रहा। शानदार किताब, एकदम colourful presentation, the best book है हमारी, दी बेस्ट। और ये इसका क्वेश्चन आंसर की बुक हो जाती है, इसमें MCQ case scenario and all हैं। और ये आपकी एक शानदार स्पेशल बुक होती है जिसका नाम है क्विज बुकलेट। न्यू सिलेबस के अंदर सी इंस्टीट्यूट ने कुछ क्विज वगैरह डाली हुई हैं, उन क्विज के लिए आपकी बुकलेट यहां पर काम करके चलती है। राइट सर जी। उसके बाद में हमारे पास में कुछ एक अपने ये डायग्राम्स भी आते हैं चीजों को और अच्छे समझने के लिए। हालांकि हमारी किताबें जो हैं वो डायग्राम से अटी पड़ी, लेकिन फिर भी बड़े-बड़े साइज के जो डायग्राम्स होते हैं वो भी आपको यहां देखने के लिए मिलते हैं। दो डायग्राम आपको यहां पर मिलने वाले हैं। इतना सब कुछ पढ़ने के बाद, बाल की खाल निकालने के बाद, कॉन्सेप्ट का धागा धागा खोलने के बाद, राइटिंग प्रैक्टिस करने के बाद, एट द एंड बच्चा पता क्या बोलता है, सर जी मुझे बस ये बता दो कि जैसे मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ में अपनी एक कॉपी बनाया करता था, सारी चीजें उसमें लिखी होती थी, ऐसी कॉपी बनाकर आप मुझे दे दो ना।
ऐसी कॉपी मिल जाए कि फाइनली तुझे एग्जाम वाले दिन ये पढ़ के जानी कॉपी और कुछ नहीं करना, बाकी सब अलग। तो कुछ ऐसा बना के दो ना। तो बच्चे कुछ मांग और हम प्रोवाइड ना कराएं, ऐसे कैसे हो सकता है। तो मैंने क्या किया है इस बार के लिए भाई मेरे बच्चों की डिमांड पर, उनकी नीड को देखते हुए यहां पर मैंने हाथ से लिखना शुरू किया है। ये इंट्रोडक्शन एंड कॉन्स्टिट्यूशन पहला चैप्टर है कि टैक्स क्या है, टाइप ऑफ टैक्स क्या है। जैसे आपकी इलेवेंथ ट्वेल्थ में कॉपी बनती थी, ऐसी ही यहां पर एक कॉपी मैं आपकी बनवा रहा हूं। इवन मैं खुद लिख रहा हूं और इसे आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा। ये पहला चैप्टर हो गया। उसके बाद मेरा अगला चैप्टर आता है डेफिनेशंस का। वो डेफिनेशंस का चैप्टर भी यहां पर मैंने शुरू कर दिया है, ये देखिए। तो काफी हद तक इस पे काम हो गया है और इसकी मैं सॉफ्ट कॉपी आपको अवेलेबल कराऊंगा। कुछ बच्चों को जरूरत होती है, सर वो वो करा दो, इसे प्रिंट करा के दे दो। मैंने कहा चल प्रिंट करा के भी देंगे तुझको यहां पर हम। तो ये प्रिंट करा के भी आपको मिलने वाली है। कहां गई, कहां गई, <clears throat> यहां पर अगर हम देखते हैं इसको आकर, ये देखिए, तो मैंने इसी हाथ से लिखी हुई बुक को भी प्रिंट, मतलब I mean to say like type करा के, not print, type करा के, तो इसी बुक को मैं यहां से टाइप करा रहा हूं। तो आपकी इलेवेंथ ट्वेल्थ वाली ये कॉपी बन जाती है कि भाई ये पढ़ के जाना है आपको, जो भी सौ पेज के आसपास की ये बनेगी, बाकी तो जो और कुछ भी पढ़ के नहीं जाना है। तो इतना आसान हो जाएगा, इतना आसान हो जाएगा आपका पेपर कि कहने ही क्या। ठीक, तो यही जानकारी मुझे आपको यहां पर देनी थी। और फिर से बता दूं, मई 2024 शानदार वाला वीडियो आ रहा है क्वेश्चन आंसर का, जिसमें से 90% आपका पेपर कवर होता है। और नवंबर 2024 के लिए आराम से तसल्ली से, जिनका बैच कंप्लीट हो गया है इनकम टैक्स का, अपने बैकलॉग को पूरा करें, और जिनका भी बैच चल रहा है वो वेट करें। 26 अप्रैल तक आप सारे के सारे निवृत्त हो जाएंगे। शाम को साढ़े पांच बजे बाबा के साथ बैठेंगे। बाबा कौन? यानी कि मैं CA Rajkumar, साथ में बैठेंगे और चीजों को डिस्कस करके चलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। राधा रानी कृपा आपके ऊपर यूं ही बनी रहे। Thank you so much, bye bye, जय हिंद।